अब हम पढ़ेंगे सिक्स सेवन एट नाइन और टेन को क्या बोलते हैं। सिक्स को हम बोलते हैं सीज सीज। अब आ गया हमारे पास सेवन सेवन को हम बोलते हैं सेप्थ सेप्थ। एट अब हमारे पास इसमें आ जाएगा यू आई इसको बोलते हैं उई उई। एट ये अभी इसलिए क्या हमने क्योंकि एट को हम बोलते हैं हुई उइत। इसमें उइत बोलते हैं इसको तो इसमें यू आई का हो जाता है उई तो इसका प्रोनाउंसिएशन हो जाता है उइत। इसमें एच बहुत साइलेंट की तरह होता है मतलब इसका बहुत कम ही अपने को सुनाई देता है। उइत। नाइन को हम बोलते हैं नफ। यू का अ होता है तो इसमें न और एन और एफ़ का ही आया है। यू का अ होता है, हमने किया था ये अभी। नफ। अब हमारे पास आ जाता है टेन। टेन को हम बोलते हैं दीज. ये एस ज इसको आई एक्स को हम ईज है ना, ऐसे प्रोनाउंस होता है जेड की तरह हिंदी में जैसे। तो ये हो गया हमारे वन टू टेन नंबर्स। तो जैसे अब हम स्टार्टिंग से एक बार रीड करते हैं। ज़ीरो un deux trois quatre cinq six sept huit neuf dix। अब हमारे ये हो गए नंबर्स। अब हम एक दो फ्रेजेस फॉर्म करेंगे इसके एक्सरसाइज के इस पे। अब हम इसमें एक्सरसाइज प्रैक्टिस करेंगे थोड़ी सी इसके बेस पे। अब जैसे मैंने आपको दिया है फर्स्ट, जैसे आप इसको एक तो कॉपी में लिखें आपने और है ना इसकी इसका प्रोनाउंसिएशन की प्रैक्टिस करें, क्योंकि अभी हमें तो बहुत सारे नंबर्स पढ़ने हैं। अगली वीडियो में हम टेन इलेवन से ट्वेंटी तक के नंबर्स पढ़ेंगे। अभी अपन इसके इस पर तब तक फ्रेजेस प्रैक्टिस करते हैं। जैसे अपन इंग्लिश में लिखते हैं सिक्स डेज़, तो हम इसको फ्रेंच में क्या बोलेंगे? Now you have to translate it. Second one cat, अभी हमने कैट को पढ़ा था क्या बोलते हैं, तो अपन इसको भी लिख सकते हैं। थर्ड थर्ड है ज़ीरो कैट्स।
तो आप इसको अपने आप से प्रैक्टिस करने की कोशिश करें। तो अब हम इसका आंसर्स देखते हैं। फर्स्ट का आएगा हमारा सी जूर, अगर आपने किया तो वेरी गुड। सेकंड का आएगा अ शा, if you did this also then again very good. और थर्ड का होगा ज़ीरो शा, या इसमें भी एस लगाएंगे तो गलत नहीं होगा, तो ये भी सही है। अब कई लोग सोच रहे होंगे ये ई पे ये क्या बना हुआ है, तो इसको हम बोलते हैं एक्सेंट। ये नॉर्मली अभी आप आगे जब भी वर्ड्स पढ़ेंगे तो बहुत सारे पे मिलेगा अपने को। इससे ना जैसे ज़ीरो क्यों बना ये, इसको ज़ीरो भी बोल सकते थे अपन तो, पर ए इसमें इसने अपने को ए का प्रोनाउंसिएशन दिया अपने इसमें, तो ये इसका होता है। इसको ऐसे अभी एक और ऐसे एक और एक्सेंट होता है, ऐसे होता है वो। तो अभी हम आगे पढ़ेंगे। तो अभी तक के लिए इतना काफ़ी है। अब हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे इलेवन से ट्वेंटी को क्या बोलते हैं। तब तक के लिए गुड बाय, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Hope you like my teaching. Thank you.